हेलो फ्रेंड्स, basantpanchami आ रही है और आपने अभी तक नहीं सोचा क्या बनाना है, तो आज का ये वीडियो आपके लिए ही है। आज मैं बना रही हूँ जोधपुर के फेमस makhanvade, जो बहुत ही डिलीशियस मिठाई होती है। तो चलिए बिना देरी किए फटाफट बनाना शुरू करते हैं इन्हें। तो इसके लिए मैंने एक कटोरी मैदा ले लिया है। फ्लेवर के लिए हम इसमें इलायची पाउडर डालेंगे, ज़रा सा इसमें हम नमक डालेंगे और वन फोर्थ टी स्पून हम इसमें बेकिंग पाउडर डालेंगे, वन एट टी स्पून हम इसमें बेकिंग सोडा डालेंगे और मोयन के लिए हम इसमें घी डालेंगे। सारे ड्राई इंग्रेडिएंट पहले मिक्स कर लें, फिर इसमें आप मोयन के लिए घी डालें। मोयन इतना होना चाहिए कि यह हाथ में अच्छे से बंधने लग जाए, जब मुट्ठी में बांधे तो। घी डाल के अच्छे से हम इसको पूरे में मसल मसल के मिक्स कर लेंगे और हाथ में बांध के भी देखेंगे। ये देखिए, तो बस मोयन बराबर है। अब हम इसका पानी की मदद से एकदम टाइट डो बनाएंगे, इतना टाइट कि बस हमें इसको एक साथ इकट्ठा करना है, इतना ही बनाना, चिकना डो नहीं बनाना है। तो अब हम इसकी छोटी-छोटी लोई बनाएंगे। ये देखिए, इसकी गोल बॉल्स नहीं बनेगी, बस हमें ऐसे ही अंगुलियों की मदद से दबा दबा के इसकी छोटी-छोटी बॉल्स बना लेनी है और उसे फिर चपटा कर लेना है। ये देखिए, ऐसे चपटा कर लेंगे। और अब हम इन पे चाकू की या फोर्क की मदद से डॉट डॉट कर लेंगे, दोनों तरफ कर लेंगे ताकि ये अच्छे से अंदर तक फ्राई हो, कच्ची ना रहे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको recipe पसंद आ रही हो तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। कमेंट करके भी बताएं कौन सी सिटी से आप मेरा वीडियो देख रहे हैं और अगर कोई recipe देखना चाहते हैं तो वो भी बताएं, मैं ज़रूर ट्राई करूंगी बनाने की। अब इनको फ्राई करने के लिए मैंने घी ले लिया है। घी में ही फ्राई करें फ्रेंड्स, मिठाई घी में ही अच्छी लगती है। और घी का टेम्परेचर बिल्कुल लो होना चाहिए, फ्लेम भी बिल्कुल लो होनी चाहिए। अगर घी का टेम्परेचर बढ़ जाता है तो आप फ्लेम को बंद करके टेम्परेचर को सेट कर लें और एक बार डालते ही इसे ना छेड़ें, हल्का फ्राई होने दें, फिर इसको अलट पलट के अच्छे से फ्राई कर लें। एक बैच फ्राई करने में कम से कम आपको तीन से चार मिनट लगेंगे फ्रेंड्स। अगर जल्दी करेंगे तो ये अंदर से कच्चे रह जाएंगे। तो ये देखिए, ये फ्राई हो गए हैं अच्छे से और फूल भी चुके हैं। तो अब हम इनको जारे पे रखेंगे थोड़ी देर के लिए, जिससे इनसे घी सेपरेट हो जाए। और आप इनको घी में ही फ्राई करें फ्रेंड्स, मैं एक बार फिर से कहूँगी, ऑयल में फ्राई ना करें वरना इनका टेस्ट नहीं आएगा। अब मैंने इसकी कोटिंग के लिए उसी कटोरी के नाप से एक कटोरी चीनी ले ली है और चीनी डूबे जितना ही हम पानी डाल लेंगे। हमें एक तार की शुगर सिरप बनानी है फ्रेंड्स।
इसमें मैं एक पिंच येलो फ़ूड कलर डाल रही हूँ और थोड़े से केसर के धागे डाल रही हूँ। इसमें इलायची और केसर का स्वाद ही ज़्यादा आता है, तो इसलिए केसर डालना ना भूलें। और चेक कर लेंगे शुगर सिरप को हम कि ये एक तार की बनी है या नहीं बनी है। पहले ठंडा करें उसको, फिर चेक करें। ये देखिए बराबर एक तार बनना चाहिए फ्रेंड्स, कम ज़्यादा होगा तो इसकी कोटिंग में दिक्कत हो जाएगी, तो ये ध्यान रखें बराबर एक तार होना चाहिए। अब हल्की सी शुगर सिरप ठंडी करेंगे और फिर हम इसे बीट करेंगे। बीट करने के लिए आप हैंड बीटर ले लें, फोक ले लें, चम्मच ले लें, इलेक्ट्रिक बीटर ले लें, जैसे आपको सहूलियत लगे। बस इसको अच्छे से बीट करें जिससे ये फ्लफ़ी हो जाए और इसका हल्का सा कलर भी चेंज हो जाएगा। ये देखिए कलर चेंज हो गया इसका और एकदम फ्लफ़ी हो गई है क्रीम की तरह। तो अब हम सारे makhanvade इससे कोट कर लेंगे। ध्यान रखें ये काम जल्दी जल्दी करें वरना शुगर सिरप इसी में चिपक जाएगी सारी। और ग्रीस की हुई प्लेट में कोट किए हुए makhanvade रखते जाएंगे। ऐसे ही सारे कोट करके हम इनको रूम टेम्परेचर पे ही सेट होने के लिए रखेंगे। ये देखिए शुगर सिरप लगाते लगाते ही ये सेट हो चुकी है काफ़ी पे तो, क्योंकि बराबर एक तार की शुगर सिरप बनी थी हमारी। और दूसरी तरफ से भी आप इन्हें पलट के शुगर सिरप को ऐसे ही सेट कर लें। ये देखिए मैं अभी आपको तोड़ के दिखा रही हूँ, अभी ये नीचे की तरफ से सेट हुई नहीं है। ये देखिए, तो हम इसको वापस लगा लेंगे और पलट लेंगे इन सबको ताकि ये सेट हो जाए। और रूम टेम्परेचर पे ही सेट करना है। तो तोड़ के भी दिखा देती हूँ कितने खस्ता है ये। तो फ्रेंड्स आपको ये recipe कैसी लगी बताना ना भूलें और आप भी इन्हें basantpanchami पे बनाएं और हमारे जोधपुर के स्पेशल makhanvade घर पे ही बना के इंजॉय करें। Thank you.